नवस्कार कैसे हैं आप लोग मेरे पंडित नरेंदुर पाद्धिया लाइव हिंदुस्तान के जोतिशी कारिकरव मैं आप सबका बहुत-बहुत स्वागत करता हूं सबसे पहले 29 सितंबर दोज़ार चोविस ग्रहाईस्ति देखते हैं गुरु ब्रिशव नाशी में मंगल मिध्वुन राशी में चन्द्रमा सिंह राशी में प्रवेश कर चुपे हैं सुर्वुद्ध केतु कंजय राशि तुला राशि में शुप्र वक्रेशनि कुम्भ राशि और राहु मीन राशि के बोचर में चल रहे हैं राशी फरदेख वह वप्टा पर काबू रख्ये बचों के सेहत पर ध्यान देड़ प्रेव में तूटू में पर अक्रम रंग लाएगा रुजी-्रोजगार में तरक्की करेंगे बाकि स्वास्त पे ध्यान दे प्रेम संतन्वियापार बहुत अच्छा है लाल बस्तू का दाग करकर अच्छा है को टो मुँ में व्रधी होगी धनकाव बढ़ेगा निवेश करने से बचे प्रेम संतन्व इंगे और थोड़ा मध्यम रहेगा लाल बस्तू पास रख सेंग राषी को जस्वी ते जस्वी बने रहेंगे आकरशन के केंद्र बने रहेंगे एक साकरात्ना कुर्जा का संचार होगा स्वास्त अच्छा प्रेम संतान अच्छा ब्यापार बहुत अच्छा को जल्दे कन शिंताकारी स्रश्ट्रे का स्रजन होगा मन परिशान रहेगा अज्यात भह सताएगा स्वास्त मध्यम प्रेम संतान अच्छा व्यापार अच्छे शिर्जी को प्रणाम करते रहें तुला रचिए आयके नमिन श्रोत बनेंगे पुराने श्रोत से भी पैसे आएंगे सरकारी तंत्र से थोड़ा बचके रहें पिता के स्वास्त पे ध्यान दे या पिता से थोड़ी अनवन और दूरी संभव हैं बाकी प्रेम संतान व्यापार अच्छा चल ला है सुरी को जल देते रहें ब्रिश्चक राश्य कोट कर चेरी में विजे मिलेगा स्वास में सुधार प्रेम संतान व्यापार सही चलता रहें काली जी को प्रणाम करें और तांबे की बस्तु दान करें कुम्भ राश्य को स्वास में सुधार होगा जीवन साथी का सानेध्य मिलेगा रोजी रोजगार में तरक्की करेंगे नौकरी चाक्री की स्थिती अच्छी होगी प्रेमी स्वास मध्यम प्रेम संतान मध्यम व्यापार सही रहेगा स्विर को जल देते रहें नौसरे